नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है श्रवण पटवा और आप सभी का हमारे YouTube channel knowledge all about में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं WCR railway apprentice Jabalpur online form 2021, जिसमें कुल 561 फुट, जिसमें जो है ऑल इंडिया के अभ्यर्थी जो है आवेदन कर पाएंगे। इसमें शैक्षणिक योग्यता 10वीं एवं आईटीआई, एनसीवीटी और एससीवीटी से पास आउट होना चाहिए। स्टेप बाय स्टेप रजिस्ट्रेशन से प्रिंट तक मोबाइल और कंप्यूटर की मदद से आप किस तरह भर पाएंगे, यह मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं वे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि हमारे द्वारा जो भी नॉलेजेबल वीडियो पोस्ट किया जाता है वह आपको हर पल मिलती रहे। आपको अपने मोबाइल और कंप्यूटर में ब्राउज़र को ओपन करना है। ओपन करने के बाद जो है गूगल के सर्च बॉक्स में एमपी ऑनलाइन टाइप करना है। उसके बाद एंटर बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आप देख रहे हैं कि एमपी ऑनलाइन लिमिटेड दिखाई दे रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आपको नागरिक सेवाएं पे क्लिक करना है। उसके बाद आवेदन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। आवेदन पे क्लिक करने के बाद जो है आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको नीचे आना है, जिसमें आपको railway जबलपुर पश्चिम मध्य railway दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आपको इस तरह का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें आवश्यक सूचना सेवाएं डाउनलोड दिखाई दे रहा है, जिसमें आप आवश्यक सूचना में अप्रेंटिस एक्ट का जो है यहाँ पे देख सकते हैं, मध्य पश्चिम मध्य Railway Jabalpur Railway 2020-21 का यहाँ पे दिखाई दे रहा है। सेवाएं पे आपको क्लिक करना है। सेवाएं पे क्लिक करने के बाद आप देख रहे हैं कि न्यू रजिस्ट्रेशन, प्रारंभिक तिथि और अंतिम तिथि का यहाँ पे उल्लेख किया गया है। साथ ही यहाँ पे कार्य पे क्लिक here दिखाई दे रहा है, आपको क्लिक here वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको आवेदन फॉर्म किस तरह भरने का प्रक्रिया यहाँ पे दिया हुआ है। साथ ही यहाँ पे एक हेल्पलाइन नंबर भी दिया हुआ है। इसमें आप सुबह जो है टाइमिंग दिया हुआ है, कब से कब तक जो है संपर्क कर पाएंगे। साथ ही यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो फर्स्ट टाइम यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं उनको क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है। क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करने के बाद जो है आपको एप्लीकेशन प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन का फॉर्म दिखाई देगा, जिसमें आपको first name, last name, father's name, mother's name, date of birth, gender select करना है। उसके बाद आपका जो कैटेगरी है वह आपको यहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी फिल करना है। आपको बत, आपको वही ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर फिल करना है जो आप हमेशा रेगुलरली यूज करते हैं। साथ ही यहाँ पे आइडेंटिटी कार्ड में यहाँ पे driving licence, PAN card, passport, photo identity card, photo credit card, ration card, voter ID card, इसमें से किसी एक भी आईडी कार्ड का चयन करना है। चयन करने के बाद जो है आपको आइडेंटिटी कार्ड नंबर और कंफर्म आइडेंटिटी कार्ड नंबर यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे लॉगिन डिटेल्स में यूज़र नेम और पासवर्ड दिया हुआ है। यूज़र नेम आपके अनुसार जो है जो यूज़र नेम है आपको बनाना है, यूज़र नेम अपने से ही बनाना है। साथ ही यहाँ पे पासवर्ड बनाने के लिए आपको one lower case, one upper case, one number, one special character से लेस एट कैरेक्टर का मिनिमम होना चाहिए। यहाँ पे यूज़र नेम बनाने में दिक्कत हो सकता है थोड़ा सा, किंतु आप लोग यूज़र नेम अपने इच्छा अनुसार बना लें अपने नाम के अकॉर्डिंग। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कैप्चर कोड फिल करना है, उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करना है। यूज़र नेम बनाने के समय इस प्रकार का एक एरर आप लोग को शो हो सकता है। तो इस तरह आपका जो नाम है, उसके बाद जो है आपका डेट ऑफ बर्थ को आप लोग यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। तो इस प्रकार जो है आपका यूज़र नेम ले लेगा और यहाँ पे पासवर्ड जो है आप लोग जिसके जिस तरह बताया हूँ उसी तरह आपको बनाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चर कोड एंटर करना है। एंटर करने के बाद जो है आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद जो है आपके सामने एक इस प्रकार का मैसेज डिस्प्ले करेगा, जिसमें आपको यूज़र नेम दिखाई देगा। यहाँ पे देख सकते हैं आपका नाम दिखाएगा, congratulation your card has been created successfully, please log in on to your user name. यहाँ पे यहाँ से आपको यूज़र नेम को कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद जो है आपको ओके बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे लॉगिन करने के लिए यहाँ पे साइन इन का जो दिया है यहाँ यूज़र नेम आपको एंटर करना है। उसके बाद आपने जो अभी पासवर्ड बनाया है उस पासवर्ड को यहाँ पे डालना है, कैप्चर कोड को एंटर करना है। उसके बाद लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। दोस्तों यह मैं डेमो के रूप में आपको दिखा रहा हूँ किस तरह आपको अपना ऑनलाइन फॉर्म भरना है। साथ ही यहाँ पे जो आपका नाम, पिता का नाम और माता का नाम और जन्म तिथि भरना है वो दसवीं के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग ही भरना है। तो इस तरह जब आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे, लॉगिन बटन पे क्लिक कर लेंगे, तो उसके बाद जो है आपको प्रोफाइल सेक्शन वाले भाग पे क्लिक करना है। प्रोफाइल सेक्शन वाले भाग पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आपको पर्सनल डिटेल्स, फर्स्ट में पर्सनल डिटेल्स दिखाई देगा, जिसमें जो है आपका पहले से ही डेटा दिखाई देगा, name, father's name, mother's name. तो इसको आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद जो है आपको क्या आप एमपी के डोमिसाइल हैं, यस या नो पे क्लिक करना है। रिलीजन आप जिससे भी संबंधित है उसका आपको चयन करना है। यहाँ पे आपका कैटेगरी ऑलरेडी आ जाएगा। और उसके बाद जो है आपको यहाँ पे एक चीज़ और ऑप्शन दिखाई देगा एस टी एस सी के लिए। यहाँ पे बैगा, सहरिया, भरिया अन्य पे हैं तो इस पे क्लिक कर सकते हैं, अन्यथा छोड़ सकते हैं। यहाँ पे अन्य पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे ये डिसेबल हो जाएगा। जो एस टी कैटेगरी वाले हैं अन्य पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद ही यदि आप अन्य पे नहीं करेंगे तो यहाँ पे यहाँ पे जो है प्रीमेटिव ट्रिपल डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा, तो यहाँ पे अन्य पे क्लिक कर लेंगे। साथ ही मैरिड आपका शादी हुआ है या नहीं हुआ, यस या नो पे क्लिक करना है। उसके बाद हैंडीकैप डिटेल आपको डालना है, जो है वो यस पे क्लिक करेंगे, जो नहीं है नो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद स्क्रॉल करना है और यहाँ पे एक चीज़ दिखाई दे रहा है C P C T details, यदि आप हैं तो यस पे क्लिक करेंगे। यस पे जब आप क्लिक करेंगे तो उसका डिटेल्स आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा और नहीं है तो नो पे क्लिक करें। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करें। उसके बाद आपके सामने कॉन्टैक्ट डिटेल्स का भाग दिखाई देगा, जिसमें आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दिखाई देगा, जिसमें आपको प्रेजेंट एड्रेस आधार कार्ड के अकॉर्डिंग ही आपको फिलअप करना कर लेना है। यदि आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ चेक बॉक्स को एक्टिव कर लेना है। उसके बाद जो है आपके सामने ये परमानेंट एड्रेस फिलअप नहीं करना होगा, ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने जो है रिलैक्सेशन डिटेल्स वाला टैब ओपन हो जाएगा, जिसमें आप रिलैक्सेशन से संबंधित यहाँ पे फील्ड दिया हुआ है, जिसमें आपको यस या नो पे क्लिक करना है। यस या नो पे क्लिक करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। इस तरह आपको यस या नो पे क्लिक कर लेना है। आप अपने रिलैक्सेशन के हिसाब से यहाँ पे देख लीजिएगा। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने क्वालिफिकेशन डिटेल्स वाला टैब ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको सिलेक्ट डिग्री में सबसे पहले दसवीं हाई स्कूल का ऐड करना है। सिलेक्ट एग्जामिनेशन बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएगा। यहाँ पे जनरल सेलेक्ट कर लेना है, सबका समान रहता है। उसके बाद फुल टाइम था या पार्ट टाइम उसका आपको सिलेक्ट करना है। पासिंग ईयर कौन सा था आपको उसका चयन करना है। चयन करने के बाद जो है आपका यूनिवर्सिटी और बोर्ड कौन सा था वह आपको चयन करना है। उसके बाद सिलेक्ट सिस्टम में मार्क सिस्टम मार्क सिस्टम था या सी जी पी एस सिस्टम था उसका आपको चयन करना है। उसके बाद roll number, obtained marks, total marks, उसके बाद परसेंट काउंट करके आपको यहाँ पे फिलअप कर लेना है। उसके बाद एड बटन पे क्लिक कर लेना है। इस तरह जो है सारे डेटा को फिल करने के बाद एड बटन पे क्लिक करना है। एड बटन पे जब आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने जो है यहाँ पे जो इस तरह जो है आपका ऐड हो जाएगा। उसके बाद जो है आपको यूनिवर्सिटी और बोर्ड नेक्स्ट क्वालिफिकेशन को ऐड करने के लिए जो है आपको डिप्लोमा सेलेक्ट करना है। उसके बाद सिलेक्ट एग्जामिनेशन नेम में आईटीआई सेलेक्ट करना है। उसके बाद सब्जेक्ट कोर्स, आपका जो कोर्स था उसका चयन कर लेना है यहाँ पे। उसके बाद select course type full time था या पार्ट टाइम, पासिंग ईयर कौन सा था उसका आपका चयन करना है। चयन करने के बाद आपको जो है यहाँ पे यूनिवर्सिटी बोर्ड एनसीवीटी से था या एससीवीटी से था उसका आपको चयन करना है। यहाँ मार्क्स उसी प्रकार से roll number, update marks, total marks, percentage count करके यहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद एड बटन पे क्लिक करना है। इस तरह आपके सामने जो है दसवीं और डिप्लोमा के अंतर्गत आईटीआई का यहाँ पे जो है आपका सारा डिटेल्स दिखाई देगा। इसको आपको एक बार चेक कर लेना है। चेक कर लेने के बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है।
उसके बाद आपके सामने जो है एक एक्सपीरियंस डिटेल्स वाला टैब ओपन हो जाएगा। इसमें जो है एक्सपीरियंस नहीं मांगा है, जिनके पास है वो भी ना फिलअप फिलअप करें और जिनके पास नहीं है वो है या नहीं है इससे कोई मतलब नहीं है यहाँ पे एक्सपीरियंस से, क्योंकि Notification जो जारी हुआ है उसमें उल्लेख नहीं किया गया है। तो यहाँ नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने जो है enclose documents marks field as mandatory, यहाँ पे जो है फोटोग्राफ और सिग्नेचर जो है अपलोड करना है और साथ ही यहाँ पे आपका फोटोग्राफ और सिग्नेचर जो है 80 के बी से कम का होना चाहिए, यहाँ पे जो है अपलोड करना है। फोटोग्राफ अपलोड करते समय जो है आप अपने अनुसार यहाँ पे स्क्रॉल कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप क्रॉप कर सकते हैं, तो क्रॉप आप कर लेंगे। उसके बाद जो है नीचे जो राइट बटन दिया हुआ है उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद इस इसी तरह जो है आपको अपना सिग्नेचर भी अपलोड कर लेना है। उसके बाद जो है नीचे जो है I can see your photo और I can see your signature, ये दोनों चेक बॉक्स को एक्टिव कर लेना है। एक्टिव करने के बाद यहाँ पे एक चीज़ है अपलोड कास्ट सर्टिफिकेट। जो एसटी कैटेगरी वाले हैं उनको यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा, तो अपलोड कर लेंगे। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे और साइज जो है उसका 200 केबी से कम का होना चाहिए और जेपीजी फॉर्मेट में ही होना चाहिए। उसके बाद जो है आपके सामने जो है प्रिंट रिसिप्ट का टैब ओपन हो जाएगा। यह फॉर्म जो है आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है और आने के बाद जो है यहाँ पे प्रिंट बटन पे क्लिक करके प्रिंट ले लेना है। उसके बाद जो है आपको ऊपर टॉप में जाना है। टॉप में जाने के बाद आप देख सकते हैं कि होम बटन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आपको प्रोफाइल डैशबोर्ड दिखाई देगा, जिसमें आपको रनिंग एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार जो है दिखाई देगा, जिसमें currently no application form is running. तो यह जो है यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये है कि Notification में जो है आवेदन प्रारंभ प्रारंभ होने की तिथि 28/1 से 27/2/2021 तक शो किया है, किंतु जो है वहाँ पे अभी एप्लीकेशन जो है एक्टिव नहीं किया गया है अप्लाई करने के लिए है। तो आप लोग को जो है कुछ समय वेट करना है। उसके बाद जो है आप वहाँ पे जो है पेमेंट का ऑप्शन जो है दिखाई दे सकता है, तो आप लोग को इंतज़ार करना है। जब वहाँ पे शो हो जाएगा पेमेंट ऑप्शन, तो आपको जो है एक अलग वीडियो बना के किस तरह पेमेंट करना है मैं बताऊंगा। एप्लीकेशन लिंक एक्टिव ना होने के कारण जो है आपको यहीं तक मैं बता पा रहा हूँ इस वीडियो में।
इस तरह जो है पेमेंट लिंक एक्टिवेट होने के बाद रनिंग एप्लीकेशन फॉर्म पे जब आप क्लिक करेंगे और जब यह जब यह लिंक एक्टिवेट हो जाएगा तो यहाँ से आपको पेमेंट का ऑप्शन देगा। उसके बाद जो है आपको एक अलग जगह जिस हिसाब से यहाँ पे Notification में बोला गया है कि प्रत्येक उम्मीदवार को आवेदन करने से पूर्व नई वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है और रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो है नई वेबसाइट में अपनी प्रोफाइल अपडेट कर लेना है। पंजीकरण करते समय पोर्टल पे उम्मीदवार का नाम जो भी यहाँ पे डेटा दिया है उसको आप लोग Notification वाला जो वीडियो एक बनाया हूँ उसको आप लोग देख लीजिएगा। पंजीकरण के उपरांत अभ्यर्थी को अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी टैब में यहाँ पे भी जो नए पोर्टल जो है दिया हुआ है उस पोर्टल पे भी जो आपको आवेदन करना है तो किस तरह आवेदन करना है आपको इसी वीडियो में मैं बता दे रहा हूँ। और पेमेंट का जो प्रॉब्लम आ रहा है अभी लिंक एक्टिव ना होने के कारण उसका एक अलग से वीडियो मैं बना के अपलोड कर दूंगा। इस तरह आपको जो है ApprenticeShipIndia.org के साइट पे जाना है और यहाँ पे लॉगिन बटन पे क्लिक करने के बाद कैंडिडेट कोड और ईमेल आईडी डालकर और पासवर्ड डालकर चेक बॉक्स को एक्टिव कर लेना है। उसके बाद लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। लॉगिन होने के बाद जो है आपको यहाँ पे अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी वाले टैब पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आपको
Notification के अंदर जो इस्टेब्लिशमेंट का कोड दिया हुआ था इसको आप लोग को टाइप करना है। यहाँ पे यहाँ पे जो दिया हुआ होता है
सर्च बाय इस्टेब्लिशमेंट नेम में जो है आपको उस कोड को टाइप करना है। टाइप करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे यहाँ पे जो है DRM office West Central Railway Jabalpur show कर रहा है। इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आपके सामने 30 अपॉर्चुनिटी दिखाई देगा, जिसमें आपको सारे ट्रेड का जो है यहाँ पे दिखाई देगा। जो आपका आईटीआई में ट्रेड था, जिस ट्रेड से आपको यहाँ पे अप्लाई करना है उस ट्रेड को जो है आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है, देख लेना है। देखने के बाद जो है आपको वहाँ पे दो ऑप्शन दिखाई देगा, अप्लाई और व्यू। उसमें अप्लाई बटन पे क्लिक करना है। अप्लाई बटन पे क्लिक करने के बाद प्राइमरी लोकेशन सेलेक्ट करना है। उसके बाद ओके बटन पे क्लिक करना है। ओके बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार अप्लाइड सक्सेसफुल का एक मैसेज डिस्प्ले करेगा और यहाँ पे ऑलरेडी अप्लाई दिखाई देगा। इसमें आपका फोटोग्राफ और नेम जहाँ पे दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि कैंडिडेट डैशबोर्ड शो करेगा, जिसमें आप जिसमें आप एप्लीकेशन वाले भाग पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यह थोड़ा सा रिफ्रेश लेगा। रिफ्रेश लेने के बाद जो है आपको यहाँ पे ट्रेड और आप इस्टेब्लिशमेंट का नेम और अप्लाइड किस डेट को किए हैं वह आपको यहाँ पे दिखाई देगा।
जो भी इस वीडियो के अंदर जानकारी दिया गया है उसका नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और साथ ही अप्रेंटिस रजिस्ट्रेशन किस तरह करना है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स बॉक्स में मिल जाएगा और साथ ही फोटो सिग्नेचर का रिसाइज किस तरह आप मोबाइल के माध्यम से कर सकते हैं वह भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और फॉर्म भरने में किसी भी तरह का यदि डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, आपका हेल्प किया जाएगा। जो लोग मेरे डिटेल्स वाले वीडियो को नहीं देखे हैं उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसकी डिटेल्स की पूरी जानकारी जो है अप्रेंटिसशिप भर्ती की देख सकते हैं। और साथ ही आप सभी को यह वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन तक जानकारी पहुंच सके। आप सभी हमारे टेलीग्राम ग्रुप और फेसबुक पेज से जरूर जुड़े जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching. जय हिंद।